शरीफे का बीज निकालना बहुत मुश्किल काम होता है, लगता है ये तो हम कर ही नहीं सकते, लेकिन आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीका लेके आई हूँ। आप क्या करें, जो सब चॉपर होता है ना वो ले और उसके अंदर जो शरीफे का पल्प होता है ना गुद्दा, वो सारा हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरीके से आप सारा डाल दें और हमें क्या करना है, इसे जैसे हम प्याज काटते हैं ना उसी तरीके से हमें इसे चॉप करना है। तो हमें किस तरीके से करना है, ज़ोर ज़ोर से नहीं चलाना है, धीरे धीरे चलाना है और पाँच से छः बार इस तरीके से आप चलाएं। आप देखेंगे कि जो इसके सारे गुद्दा और बीज है सब अलग हो जाएंगे। और इसके बाद आप क्या करें, इसके जो बीज है अलग कर ले और इसके पल्प को अलग रख ले। तो ये हमारा शरीफे का पल्प निकल के तैयार हो गया। इससे आप मिल्क शेक बना सकते हैं, बासुंदी बना सकते हैं, बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं। इसी तरीके से छोटे-छोटे टिप्स एंड ट्रिक देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को मुझे फॉलो।